पर दोस्तों नमासकार प्राम दोस्तों मैं धरणजे कुमार अपका अपना यूटू चेनल भच्परी गंगा में स्वागत है आज मैं आप सब बताने वाला हूँ निरववा पौन खेसारी में सबसे ज़्यदा कमाई करने वाली फिल्म कौन है यानी पूरा साबोत के साथ इस वीडियो में आप सभी को देखाने वाला हूँ और ये भी बताने वाला हूँ कि 2018 में सबसे ज़्यदा कमाई करने वाली फिल्म कौन है तो दोस्तों इस वीडियो को लाश्ट तक देखते रहें और जो लोग मेरे चैनल को भी ते सब्सक्राइब नहीं किये हैं वो लोग कर ले और खेसारिला लेदोजी की बड़ी फिल्म थी संघार्स हाँ तो चलिए दोस्ता आप सभी को बता जाना चेता हूँ 2018 में सबसे ज़्यदा कमाई करने वाली फिल्म कौन है यानि इन तीनों में से सबसे ज़्यदा कमाई करने वाली फिल्म है बाडर जो की चार सप्ता चली और चार सप्ता में ए फिल्म सिरिफ एक सिनेमा गर में 11,89,894 रुपे की कमाई की थी और दूसरा नमर पे बोचपरी की दबंगेश्टर खेसारिला लेदोजी की फिल्म संगहर से फिल्म तीन सप्ता चली थी और तीन सप्ता में ए फिल्म 7,31,000 की कलेक्शन की है जो कि आप लोगी स्क्रीन में देख सकते हैं और तीसरा नमर पे बोचपरी के पाउश्टर पोवन सिंग की फिल्म मा तुझे सलाम जो कि इस फिल्म का कलेक्शन अपडेट नहीं किया गया है मगर तीसरा नमर पे है जो कि आप लोगी स्क्रीन पे भी पढ़ सकते हैं इसकी जनकारी आनांद मंदे थियाटर अपने फेस्बुक पेज के मादयम से दिया था आप दोस्तों आप सभी को बादय नाचेता हूं 2018 में सबसे दा कमाई करने वाली फिल्म में निरववा जी की फिल्म बाडर और दूसरा पे है बोचपरी की दबंग इस्टार खेसारी लालेद जी की फिल्म संघर सा और तीसरा पे है बोचपरी के पाउश्टार पाउन की फिल्म मा तुझे सलाम और निरववा पाउन खेसारी में सबसे दा कमाई करने वाली फिल्म है निरववा जी की फिल्म बाडर जो की बाडर फिल्म का कमाई का रिकॉर्ड अभी तक किसी इस्टार ने नहीं तोड़ पाया है यानि पाउन खेसारी में किसी ने नहीं तोड पाया है एक बतावर आप सभी को बता देना चेता हूँ अगर साबूत के साथ किसी भी फिल्म का कलेक्शन चाहिए तो आनंद मंदिर की फेस्बुक पेज़ पर आप लोग जाकर देख सकते हैं क्योंकि बाकी सब यूटूबर आप सभी को सही जनकारी नहीं देते हैं और आप लाइक करें कमेंट करें सेर करें सस्क्राइब करें धान्यवा दूस्तो